नमस्कार, welcome to ChemShiksha. If you want video solution for any of your chemistry question, अगर आपको अपने किसी भी केमिस्ट्री क्वेश्चन का वीडियो सॉल्यूशन चाहिए हो तो ऐसे में आप अपने उस क्वेश्चन को प्लीज़ हमारे Telegram चैनल पे अपलोड करें। हमारे Telegram चैनल का जो लिंक है वो मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है। Will be happy to help you actually. Okay, so अगर देखें बच्चों तो ये सिंपल सा क्वेश्चन जो है आपका, this question is from IIT advance 2020 paper. Question क्या कह रहा है? क्वेश्चन ये कह रहा है कि आपके पास ये कुछ मॉलिक्यूल्स हैं, तो उनके बारे में कह रहा है कि अगर चार्ज्ड कॉम मैं उसके पास लेके आया तो ऐसे में वो मॉलिक्यूल्स क्या कर रहे हैं, इनमें से कुछ मॉलिक्यूल्स डिफ्लेक्ट हो रहे हैं टूवर्ड दिस चार्ज कॉम, तो वो भी चार्ज्ड कॉम जो भी है उसकी तरफ डिफ्लेक्ट हो रहे हैं। तो अगर मॉलिक्यूल्स डिफ्लेक्ट हो रहे हैं तो सिंपल सा क्वेश्चन सिर्फ ये है, बहुत भयानक क्वेश्चन नहीं है, उसने जबरदस्ती बना दिया इतना बड़ा सा क्वेश्चन, वरना इन शॉर्ट तो वो सिर्फ यही पूछना चाह रहा है how many of them are polar. तो एक्चुअली में जो पोलर मॉलिक्यूल्स होंगे इन सब में से वो डिफ्लेक्ट होंगे, जो पोलर नहीं होंगे वो आपके डिफ्लेक्ट नहीं होंगे, सिंपल सा फैक्ट है। तो इनमें से कौन कौन से आपके पोलर मॉलिक्यूल है, सिंपली ये देखना है। तो अगर देखा जाए तो स्टार्टिंग के दो जो मेरे को दिख रहे हैं वो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स हैं। डायटोमिक मॉलिक्यूल्स में तो हम सिंपली कह सकते हैं कि भाई आपके पास अगर सेम एलिमेंट्स आपस में जुड़े हुए हैं तो इसका मतलब कि उनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंसेस नहीं है। तो अगर उनके बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंसेस नहीं है तो ऐसे मैं सीधा सीधा कह सकता हूँ कि भाई ये आपका क्या है, ये आपका क्या है, ये आपका नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, क्योंकि कोई पोलैरिटी नहीं आ पाएगी। जैसे कि इसमें देखें तो इसमें ये fluorine being very very high electronegative element, तो ये पार्शियली नेगेटिव हो जाएगा, this being less electronegative element ये पार्शियली पॉजिटिव हो जाएगा। Since positive negative poles generate हो गया, that's why this kind of bonds, this kinds of molecules are known as your polar molecules. तो सिंस पहला तो पकड़ में आया, एक तो पकड़ में आया, एक पोलर मॉलिक्यूल तो आपका ये है, मैं इसको हाईलाइट कर देता हूँ, HF आपका पोलर मॉलिक्यूल पकड़ में आया। अच्छा, ये तो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स तो दोनों के दोनों तो हमने डायरेक्टली सोच लिया, लेकिन इसके बाद के जितने भी एग्जाम्पल है वो सारे के सारे डायटोमिक नहीं है, वो पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स हैं। उनमें आपको डायग्राम बना के देखना पड़ेगा, जैसे कि नेक्स्ट है पानी, उसका डायग्राम बना के देखना पड़ेगा। फिर ये जो डायपोल मोमेंट वाला कॉन्सेप्ट आपने सीखा होगा, डायपोल मोमेंट वाले कॉन्सेप्ट के हिसाब से आपको ये देखना होगा net dipole moment cancel out हो रहा है कि नहीं। जैसे अगर H2O का देखूं तो H2O का ये जो OH बॉन्ड है, ये बॉन्ड तो पोलर है, but over a molecule, molecule भी पोलर है वैसे तो देखा जाए तो, ठीक है ना। तो अच्छा, ये मैं जरा अभी थोड़ी देर में इस पर बात करता हूँ CCl4 के एग्जाम्पल में। फिलहाल अगर देखें तो यहाँ पे ये बॉन्ड पोलर है, अगर आप देखो तो इसकी ऑक्सीजन बीइंग मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव तो डायपोल मोमेंट इधर को जाएगा, इसका डायपोल मोमेंट इधर को जाएगा, जिसकी वजह से नेट डायपोल मोमेंट ऊपर को निकल जाएगा, कैंसिल आउट नहीं होगा। Since net dipole moment cancel out नहीं हो रहा है, that's why dipole moment will not be equals to zero. जब भी dipole moment not be equals to zero होगा तो वो पोलर मॉलिक्यूल होगा। हमें पोलर ही ढूंढना है, इसलिए हमें नेक्स्ट भी मिल गया, पानी भी पोलर है। सिमिलरली अगर मैं अमोनिया की बात करूं तो ammonia is also polar molecule. Ammonia की आपने डायग्राम बनाया, आपने ये देखा कि अमोनिया में भी जो आपके डायपोल मोमेंट है वो नाइट्रोजन की तरफ को जाएंगे, क्यों? क्योंकि भाई नाइट्रोजन इज मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट की तरफ को आपके डायपोल मोमेंट के एरोज जाते हैं। तो ये आपके डायपोल मोमेंट अपसाइड जा रहे हैं, नेट डायपोल मोमेंट आपका अपसाइड जाएगा, जिसकी वजह से नेट डायपोल मोमेंट तो यहाँ भी कैंसिल आउट नहीं हो पाया, जिसकी वजह से ये भी कैसा आ गया जी, ये भी पोलर मॉलिक्यूल आ गया। तो सिंस मेरे को पोलर ढूंढना है तो मैं इसको भी हाईलाइट कर दूं, ये भी पोलर है, अभी तक तीनों पोलर है। सिमिलरली अगर मैं H2O की बात करूँ तो H2O2 की बात करूँ तो हाइड्रोजन पेरोक्साइड है। हाइड्रोजन पेरोक्साइड में ये जो आपके बीच वाले ऑक्सीजन हैं, ये बीच वाले ऑक्सीजन के पास लोन पेयर्स होंगे, जिसकी वजह से टेट्राहेड्रल है, ये लीनियर नहीं है, ठीक है जी, ये टेट्राहेड्रल है, जिसकी वजह से क्या है, जिसकी वजह से बिल्कुल सिमेट्रिक मॉलिक्यूल नहीं बन पाएगा और कैंसिल आउट नहीं हो पाएंगे डायपोल मोमेंट। दैट्स वाई आप कहोगे कि यहाँ पे भी डायपोल मोमेंट कैंसिल आउट नहीं हो पाएगा, और यहाँ पे भी आप इसको जजमेंट करोगे, आप बोलोगे कि ये आपका कैसा है, ये आपका पोलर मॉलिक्यूल है। तो I can say this is also polar. तो अभी तक जितने भी देख रहे हैं हम सारे पोलर आ रहे हैं एक्सेप्ट O2। अच्छा जी, अगला आपका आया CCl4। CCl4 अगर आप देखें तो CCl4 का स्ट्रक्चर आप बनाएंगे हाइब्रिडेशन के हिसाब से, sp3 बना के उसको मैंने टेट्राहेड्रल बना दिया। इसमें क्लोरीन बीइंग मोर इलेक्ट्रोनेगेटिव, तो आपके जो नेट डायपोल मोमेंट होंगे वो क्लोरीन की तरफ को जाते हुए दिख रहे होंगे, डायपोल मोमेंट क्लोरीन की तरफ को जाते हुए दिख रहे होंगे। यहाँ जो मैं गलती से कुछ बात कह रहा था वो एक्चुअली मेरे को यहाँ कहनी थी। अगर आप देखोगे ना तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपका आ, ये जो डायपोल मोमेंट, मान लो इन दोनों Cl से जो नेट डायपोल मोमेंट आया वो इधर को आया, इन दोनों Cl से जो नेट डायपोल मोमेंट आया वो इधर को आया, और ये जो नेट डायपोल मोमेंट आ रहा है ये भी एक दूसरे को कैंसिल आउट कर रहे हैं, जैसे वेक्टर क्वांटिटी से डील करते थे हम उस तरीके से, जिसकी वजह से यहाँ पे सारे के सारे डायपोल मोमेंट आपके कैंसिल आउट हो जाएंगे और नेट डायपोल मोमेंट आपका जीरो के इक्वल आ जाएगा, नेट डायपोल मोमेंट जीरो हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे जैसे बोल रहा था वही बात मेरे को यहाँ बोलनी है कि एक्चुअली क्या है ना, कार्बन Cl का बॉन्ड को अगर आप देखोगे तो कार्बन Cl का बॉन्ड तो आपका पोलर है, लेकिन ओवरऑल मॉलिक्यूल पोलर नहीं है। तो ऐसा कोई जरूरी नहीं कि अगर किसी का बॉन्ड पोलर है तो ओवरऑल मॉलिक्यूल भी पोलर होगा, खास करके पॉलीएटॉमिक मॉलिक्यूल्स में। जो डायटोमिक मॉलिक्यूल्स है वहां तक तो आप कह सकते हो ये बात कि अगर आपका बॉन्ड पोलर है तो मॉलिक्यूल भी पोलर है, लेकिन अगर डायटोमिक से ऊपर को बढ़ोगे तो ऐसे में आपका बॉन्ड पोलर है तो डजेंट मीन कि ओवरऑल मॉलिक्यूल भी पोलर होगा। तो ओवरऑल मॉलिक्यूल पोलर है नहीं, है या नहीं, उसको देखने के लिए आप नेट डायपोल मोमेंट आपको देखना पड़ेगा। वेक्टर क्वांटिटीज जैसे हम देखते थे कि net dipole moment, net vector quantity बच रही है कि नहीं, तो ऐसे हम देखेंगे नेट डायपोल मोमेंट बच रहा है कि नहीं। तो यहाँ पे नेट डायपोल मोमेंट आपका कैंसिल आउट हो गया, बच ही नहीं रहा, इसलिए आपका नॉन पोलर मॉलिक्यूल है। ठीक है जी, तो CCl4 पे हाईलाइट नहीं करता मैं, ठीक है। लेकिन अगला अगर आप देखोगे तो ये तो बिल्कुल सिमेट्रिकल था, देखो CCl4 हर तरह से क्लोरीन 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 थे, कैंसिल आउट कर गया। अगला इसी से मिलता जुलता कुछ है, बट उसमें एक हाइड्रोजन आ गया। सिंस इसमें एक हाइड्रोजन आ गया तो इसमें सिमेट्रिकल नहीं है, एक दूसरे को परफेक्टली कैंसिल आउट नहीं कर पाएंगे, कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट बचेगा, जिसकी वजह से यहाँ पे डायपोल मोमेंट क्या होगा, नॉन जीरो होगा, जिसकी वजह से एक ऐसा हो जाएगा पोलर मॉलिक्यूल होगा। बात आई समझ में कि नहीं? मैंने क्या बोला, यहाँ पे चारों का चारों Cl है इसलिए कैंसिल आउट कर गया, सिमेट्रिक मॉलिक्यूल है, ये बिल्कुल इसके जैसा दिखने में है, लेकिन यहाँ पे तीन Cl एक हाइड्रोजन है, ओवरऑल कैंसिल आउट नहीं कर पाएगा, कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट फिर भी रह जाएगा, जिसकी वजह से पोलर मॉलिक्यूल है। तो इसको भी हाईलाइट कर दूं मैं, ये this is also polar molecule.
सिमिलरली नेक्स्ट एग्जांपल पे आऊँ तो C six H six, C six H six के नाम से ही आपको पता होना चाहिए कि ये क्या कहना चाह रहा है, ये आपसे बेंजीन कहना चाह रहा है। बेंजीन में आपको पता है हर जगह पे यहाँ पे ये कार्बन्स होते हैं, ये छह कार्बन्स हैं और हर कार्बन पे एक एक हाइड्रोजन होता है और अल्टरनेट पोजीशन पे आप कह सकते हो कि एक एक डबल बॉन्ड्स होते हैं ऐसे। तो ये आपका बेंजीन का स्ट्रक्चर हो गया। बिल्कुल सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल अगर आप देखोगे तो डायपोल मोमेंट एक दूसरे को बिल्कुल कैंसिल आउट कर देंगे, जिसकी वजह से डायपोल मोमेंट इक्वल्स टू जीरो आ जाएगा नेट डायपोल मोमेंट, जिसकी वजह से ये भी कैसा है, ये भी आपका नॉन पोलर मॉलिक्यूल है, very famous non polar molecule, benzene is non polar, ठीक है। लेकिन अगर इसी बेंजीन पे अगला एग्जांपल मैं देखूं तो अगला एग्जांपल है C6H5Cl। जैसे ही आपने यहाँ एक क्लोरीन लगाया वैसे ही क्या होगा, वैसे ही आप देखोगे तो ये अब सिमेट्रिकल नहीं रहा। जैसे ये हर तरफ से हाइड्रोजन थे तो सिमेट्रिकल था, अभी ये क्लोरीन आ गया जैसे यहाँ पे था, जैसे ये सिमेट्रिकल नहीं रहा तो इसमें डायपोल मोमेंट आपका कैंसिल आउट नहीं हो पाया। तो इसमें भी नेट डायपोल मोमेंट आपका कैंसिल आउट नहीं हो पाएगा, कुछ ना कुछ डायपोल मोमेंट बचा रह जाएगा, जिसकी वजह से ये भी पोलर मॉलिक्यूल है। तो अगर मैं पोलर मॉलिक्यूल को देखना चाहूँ तो एक ये हो गया, एक ये, एक ये, एक ये, एक ये दिख रहा है, एक ये दिख रहा है, तो इसको भी हाईलाइट कर दूँ जरा। तो पोलर मॉलिक्यूल कौन कौन से हैं आपके? पोलर मॉलिक्यूल आपका एक, दो, तीन, चार, पाँच, छः, तो छह मॉलिक्यूल्स आपके पोलर हैं। तो कह रहे हैं how many of them show deflection, तो out of all these molecules six will show deflection, तो आंसर शुड बी सिक्स। इस तरह के क्वेश्चंस पे प्लीज काम करें। अगर ऐसा क्वेश्चन आपके टाइम पे आईआईटी में आ जाता है, जब भी आप आईआईटी का एग्जाम दोगे, तो ऐसे क्वेश्चंस बहुत स्कोरिंग होते हैं, ऐसे क्वेश्चंस बहुत प्यार से आपकी रैंक बूस्ट करते हैं। तो इसलिए बहुत ज़्यादा नंबर खींचने वाले क्वेश्चन है, आप थोड़ा सा कॉन्सेप्ट पे ध्यान दो, बड़े प्यार से आपके मार्क्स आएंगे केमिस्ट्री में और बड़े आराम से आपकी रैंक बूस्ट हो जाएगी। Okay, so answer is six. Thank you, please subscribe ChemShiksha.